सिडकुल की एक फैक्ट्री में प्रशासन की संयुक्त छापेमार कार्रवाई में दूसरी बार प्रतिबंधित प्लास्टिक बरामद हुआ, जहाँ बड़ी मात्रा में प्रतिबंधित प्लास्टिक के साथ पॉलीथीन कैरी बैग और कच्चा माल मिला। वहीं प्रशासन ने फैक्ट्री को सील कर दिया है, साथ ही पीसीबी ने फैक्ट्री मालिक पर 10 लाख रुपए का जुर्माना लगाया। बता दें कि सुप्रीम कोर्ट की ओर से निर्देश दिया गया है कि प्रतिबंधित प्लास्टिक बनाने वाली फैक्ट्री के खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए। इसी को देखते हुए नगर आयुक्त और प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के क्षेत्र अधिकारी, राजस्व और पुलिस की संयुक्त कार्रवाई में प्लास्टिक फैक्ट्री पर छापेमार कार्रवाई की। मामले में डीएम उदयराज सिंह ने बताया कि फैक्ट्री को सील कर दिया गया है और फैक्ट्री मालिक पर 10 लाख रुपए का जुर्माना लगाने के साथ ही ईपीआर गाइडलाइन के तहत कार्रवाई की जाएगी। रुद्रपुर से मुकेश मंडल की रिपोर्ट।
कार्यवाही तो निरंतर ऐसे प्रतिष्ठानों पर की जा रही है जो सिंगल यूज प्लास्टिक या इस टाइप की चीज़ें प्रतिबंधित प्लास्टिक को बेच रहे हैं और जबकि इस विषय में डायरेक्शंस हैं और स्पष्ट आदेश हैं कि कोई व्यक्ति ऐसे प्रतिबंधित प्लास्टिक के जो भी प्रोडक्ट हैं उनको नहीं बेचेगा मार्केट में। और ये जो कार्यवाही हुई है, जो नियम कहते हैं उसी के तहत कार्यवाही होगी। फिलहाल कल तो सील कर दिया गया है और आगे देखेंगे उस पर क्या कार्यवाही, कठोर कार्यवाही की जा सकती है।